हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं बीए फाइनल ईयर के जो है सेमेस्टर फिफ्थ। देखिए, ये सेमेस्टर फिफ्थ का जो है competitive political amp system UK and USA. हमारा यूके जो था सिलेबस ख़त्म हुआ, अब हमारा जो है यूएसए पे हम आए हैं, यानी ये फिफ्थ सेमेस्टर का है, बीए फाइनल ईयर के बच्चे के हैं जिनके उन्होंने पॉलिटिकल साइंस लिया है। आज जो हम करेंगे फर्स्ट चैप्टर करेंगे यू, ठीक है, ये हमारा यूनाइटेड किंगडम ऑफ अमेरिका के विषय में होगा, अमेरिका के संविधान का निर्माण, making of the American constitution, जो कि बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इसमें हम अमेरिका के संविधान के विषय में जानेंगे कि वहाँ पर किस प्रकार के रूल रेगुलेशन अपनाए जाते हैं और अपने जो है अर्थव्यवस्था को कैसे मजबूत करते हैं और इसमें जो है POLITICAL PARTY की अपनी क्या विशेषता होती है। लेकिन ये सब करेंगे तब करेंगे जब हम चैप्टर स्टार्ट करेंगे। लेकिन चैप्टर स्टार्ट करने से पहले एक बात जो मैं हमेशा कहता हूँ, जिसको आपको सोचना भी चाहिए, विचार भी करना चाहिए और अमल भी करना चाहिए, वो ये कि जब भी वीडियो देखिए पूरा देखिए, क्योंकि अधूरा जानकारी सदैव खतरनाक होता है। साथ में एक इंपॉर्टेंट बात ये भी रहता है, अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि दोस्तों लाइक कीजिएगा तो बनाने वाले का मनोबल बढ़ता है, सब्सक्राइब कीजिएगा तो इससे ये होता है कि जब भी मैं कोई वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको समय रहते मिल जाएगा। और देखिए शेयर का मतलब ये होता है कि आपके थ्रू ना जाने किन बच्चों को हेल्प मिल जाए, ये आप भी नहीं जानोगे, इसलिए जो है आप शेयर ज़रूर करो, ठीक है, व्हाट्सएप स्टेटस पे भी लगाओ। दोस्तों Tripan study centre जो है कई मानने में बहुत से बच्चों के लिए हेल्पफुल है, चाहे वो एट्थ क्लास हो, नाइन्थ टेंथ इलेवन ट्वेल्थ हो, चाहे वो एन आई एस बोर्ड के बच्चे हों, ठीक है, चाहे बी ए एम ए के बच्चे हो, सभी क्लासों के लिए कुछ ना कुछ जो है Tripan study centre में उपलब्ध है। तो इसलिए आपके लिए ज़रूरी है कि आप सब्सक्राइब करके इसको चैनल को जो है सेव कर लो, नहीं तो बाद में अगर रिसर्च करोगे तो शायद आपको ये चैनल प्राप्त ना हो। तो इसलिए सोचना नहीं, विचार नहीं करना है, सब्सक्राइब करके जो है अपने पास सेव करना है। दोस्तों ये तो बात था आपके लिए, लेकिन आप देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है। आगे का जो टॉपिक है हमारा द HOUSE OF REPRESENTATIVES, यानी प्रतिनिधि सदन, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। इससे पहले टॉपिक जो था हमारा कांग्रेस के ऊपर, कांग्रेस की शक्तियों के ऊपर, तो बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट था, लेकिन प्रतिनिधि सदन उसी का ही एक पार्ट है HOUSE OF REPRESENTATIVES। तो देखते हैं इसमें क्या बात बताई गई। अगर प्रतिनिधि सदन कांग्रेस के निम्न सदन है, ठीक है, याद रखना दोस्तों कि ये कांग्रेस का निम्न सदन है, जबकि सीनेट जो, सीनेट जो होती है वो ऊपरी सदन है। तो कहते हैं ये निम्न सदन है और इसमें पास बहुत कम शक्तियां हैं, लेकिन फिर भी जो है कांग्रेस के पार्ट में ये बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यह सारे राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करता है, इकाई का नहीं। इसमें हर राज्य को जनसंख्या के आधार पर प्रतिनिधित्व प्राप्त होते हैं, यानी जनसंख्या के आधार पर वहाँ के प्रतिनिधित्व दिए जाते हैं। पहले पहल केवल प्रतिनिधि सदन ही लोकमत का ठीक प्रदर्शन करता था, क्योंकि उस समय सीनेट का चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से होता था। केवल प्रतिनिधि सदन के सदस्यों को ही जो है लोगों के द्वारा चुने जाते थे, परंतु प्रतिनिधि सदन का जो है लोकप्रिय सदन यानी पॉपुलर हाउस होने का दावा कुछ ढीला पड़ गया है, क्योंकि यह सीनेट के सदस्य का चुनाव जो है प्रत्यक्ष रूप से होने लग गया है। अगर हम बात करें इसके संगठन की, तो कहते हैं संविधान के अनुसार प्रतिनिधि सदन के कुल सदस्यों की संख्या जो है निश्चित की गई है और संख्या निश्चित करने का अधिकार कांग्रेस को दी गई है। संविधान में केवल इतना ही कहा है कि तीस हजार की जनसंख्या के पीछे एक सदस्य चुना जाता था, परंतु अब तीन लाख तीस हजार व्यक्तियों के पीछे एक व्यक्ति को चुना जाता है। यानी 1916 में प्रतिनिधि सदस्यों की संख्या जहां 435 निश्चित की गई थी, आजकल प्रतिनिधि सदन की संख्या जो है 435 ही है। संविधान के अनुसार प्रतिनिधित्व की सदन की सीटों की निम्न जो है निम्न राज्यों में जनसंख्या के आधार पर बांटी जाएगी। प्रत्येक राज्य को कम से कम एक प्रतिनिधित्व अवश्य भेजने का अधिकार मिलता है। ये सदस्य जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं। अगर बात करें, अगर आपको इस बात को समझ नहीं है तो आप याद रखना कि जैसे कि यूटी क्षेत्र में होता है, भारत में यूटी क्षेत्र होते हैं, वहाँ पर जो होता है एक जो कहते हैं लोकसभा के लिए चुना जाता है सदस्य, सेम वैसा ही प्रोसीजर यहाँ पर भी होता है। लेकिन इंडिया में बात कुछ और होती है और अमेरिका में इसकी कुछ और जो है बात रखती है। यदि बात करें यहाँ पर मताधिकार का, तो कहते हैं संविधान बनाने वाले मताधिकार देने पर बहुत निम्न विचार थे इस समय, क्योंकि इसमें बात आ गई थी कि मताधिकार किसी दिए जाए, इसका निर्णय राज्य सरकार के हाथ में दे दिया गया था। संविधान के पंद्रह पंद्रहवें तथा उन्नीसवें संशोधन के अनुसार केवल यह कहा जाता है कि किसी व्यक्ति की जाति, नस्ल, रंग तथा लिंग के आधार पर मताधिकार के वंचित नहीं किया जा सकता, जो कि बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट बात था यहाँ पर। अगर चौदहवें अगर संशोधन में कांग्रेस को भी यह अधिकार दिया गया कि यदि सरकार ऐसा करे तो कांग्रेस उसे जो है दंड दे सकती है। तब तब यही है कि इस सदन में उस राज्य का प्रतिनिधित्व घट घट सकती है, परंतु यह अभी तक नहीं हुआ है। कहते हैं यहाँ पर छब्बीसवें संशोधन के अनुसार प्रत्येक 18 वर्ष का अमेरिकी नागरिक प्रतिनिधि सदन के सदस्यों को निर्वाचन में भाग ले सकता है और कोई भी राज्य पागलों, अपराधियों और मूर्खों को मताधिकार नहीं देता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर रखता है। यदि हम बात करें सदस्यों के लिए योग्यता, तो क्वालिफिकेशन ऑफ द मेंबर, तो प्रतिनिधि सदन का सदस्य बनने के लिए कुछ विशेष अधिकार की आवश्यकता नहीं है। सिर्फ इतना होना चाहिए कि वह अमेरिकी नागरिक हो और वह जो है 25 वर्ष या से अधिक आयु का होना आवश्यक है। यानी 25 वर्ष जो है होना जरूरी है। उसके लिए कम से कम जो है सात वर्ष से संयुक्त राज्य अमेरिका का नागरिक होना आवश्यक है। कम से कम सात वर्ष कि अमेरिका के नागरिक होना जरूरी है। संयुक्त राज्य अमेरिका में किसी लाभदायक पद पर न हो, यानी अमेरिका में किसी लाभदायक पद पर न हो तो ऐसे व्यक्ति जो है इसके सदस्य बन सकते हैं, यानी प्रतिनिधि सदन के सदस्य बन सकते हैं, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के सदस्य बन सकते हैं। संविधान के अनुसार यह भी आवश्यक है कि प्रतिनिधि सदन का सदस्य केवल उस राज्य से ही चुन चुनाव लड़ सकता है जहां वो निवास करता है, यानी जहां का वो निवासी है। इसके साथ यह भी प्रथा बन गई है कि वह राज्य का केवल निवासी ही न हो, अतुल उस क्षेत्र में चुनाव लड़ना है तो उस क्षेत्र का निवासी भी हो। संयुक्त राज्य अमेरिका में क्षेत्र से बाहर से व्यक्तियों की अपेक्षा स्थानीय व्यक्तित्व को सदा अच्छा समझा जाता है। तर्क यह दिया जाता है कि वह अपने चुनाव क्षेत्र को आवश्यकताओं के भली प्रकार समझता है, परंतु इस योग्यता ने कांग्रेस के सदस्यों को कभी भी राष्ट्र के प्रतिनिधि बनने नहीं दिया और यह सदा अपने जो है क्षेत्रों के संकुचित हितों की रक्षा ही करते रहे हैं। यदि बात यहाँ पर करें चुनाव प्रदेश का, तो कहते हैं इस समय संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रतिनिधि सदन के सदस्य एक सदस्य वाले चुनाव क्षेत्र में चुने जाते हैं, परंतु कई राज्यों में जनसंख्या की वृद्धि होती है और इसके साथ ही उसके प्रतिनिधित्व सदनों में सदस्यों की जो है कोटा बढ़ती चली जा रही है। इसके लिए नए चुनाव क्षेत्र नहीं बनते हैं, अतुल नए सदस्य के लिए सारे राज्य को ही एक चुनाव क्षेत्र बन जा बना देता है। चुनाव क्षेत्र बनने का संबंध में जो है उन्नीस सौ उनतीस के कानून में यह नहीं कहा गया है कि चुनाव क्षेत्र सामान्य हो। इस कारण से अमेरिका में चुनाव क्षेत्र बनाते समय कुरीति को जन्म भी ले लिया है। जैसे जो है गैरी मैडरिंग्स का कहा जाता है, जिसके अनुसार यह राजनीतिक दल सत्ता में ही है और इस प्रकार चुनाव क्षेत्र बनता है कि उसके अधिक से अधिक सदस्य चुने जाएं। यह कुरीतियां केवल अमेरिका में ही नहीं है, भारत जैसे देश में भी है। कहते हैं इसमें शासन करने वाले अपनी बहुगिनती से को अधिक से अधिक चुनाव क्षेत्र में बांट देते हैं और विरोधी दल जो है बहुगिनती से को कुछ ही चुनाव क्षेत्रों में एकत्र कर देता है। परिणाम स्वरूप विरोधी दल इस चुनाव क्षेत्र में से बहुत अधिक वोट से जीतते हैं, परंतु इसके सदस्यों की संख्या थोड़ी होती है। परिणाम यह होता है कि शासक दल बहुत जो है बहुमत प्राप्त कर लेते हैं, चाहे उनके सदस्य बहुत थोड़े मतों से चुनाव क्यों न जीते हों। गैरी मैडरिंग के अनुसार बनाए गए चुनाव क्षेत्र किसी एक पर आकार के नहीं होते हैं, कोई हल्का छिपकली जैसा होता है, यानी हल्का और छिपकली जैसे होते हैं, कोई बुट जैसे होते हैं। अमेरिका जनता इस प्रथा को बुरा समझती है और इसे समाप्त करने के लिए प्रयास सदैव कर रही है। इसमें मोनरो ने भी अपने शब्दों में बात कहा था कि गेरीमैंडर्स अमेरिका राजनीति में एक जो है ध्वंसकारी तत्व है तथा धीरे धीरे जो है लोक भावना इसके विरुद्ध विकसित हो रही है। The Gerrymanders has been to the premise to the fact in the American politics and popular sentiment has been to slowly development against it. तो बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर आती है।
यदि बात यहाँ पर करें वेतन तथा भत्ते की, तो ये बात बिल्कुल क्लियर है कि प्रतिनिधित्व सदन के प्रत्येक सदस्य को नियमानुसार वेतन एवं भत्ते दिए जाते हैं। इसके अतिरिक्त उसके निजी सचिव रखने, देश में यातायात, डाक आदि भेजने के लिए भी सुविधा दी गई है। अगर सदस्यों की विशेष अधिकार तथा छूट की बात करें तो कहते हैं प्रतिनिधि सदन के सदस्यों को कई अधिकार तथा छूट भी प्राप्त है। किसी सदस्य के सदन के जो अधिवेशन के समय गिरफ्तारी नहीं किया जा सकता और न ही गवाही देने और सदन में बैठने के लिए विवश किया जा सकता है, परंतु यह छूट उन सदस्यों को प्राप्त नहीं है जिन पर देशद्रोह, भ्रष्टाचार और शांति भंग करने का आरोप निहित हो। सदन में भाषण देने की स्वतंत्रता और उसके आधार पर किसी न्यायालय में जो अभियोग नहीं चलाया जा सकता, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर बात करें यहाँ पर अवधि टर्म्स की, तो ये जानना आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण रहेगा कि प्रतिनिधि सदन की अवधि दो वर्ष निश्चित की गई है और इस अवधि को किसी भी दशा में घटाया या बढ़ाया नहीं जा सकता। इंग्लैंड में कॉमन सदन होती है तथा भारत में लोकसभा के पाँच सदस्य जो होते हैं पाँच वर्ष के लिए चुने जाते हैं। दो वर्ष की अवधि पर कई बार आलोचना भी की जा गई है क्योंकि इस काल में तो सदस्यों को अपने कर्तव्य की जानकारी ही प्राप्त नहीं होती है। तो इसके दो साल की क्या अवधि दी गई है, इन पर हर चुनाव का बोझ ही रहता है। परंतु इसके पक्ष में यह तर्क दिए जाते हैं कि छोटी अवधि होने के कारण प्रतिनिधित्व कभी भी गैर जिम्मेदार नहीं होते और न ही ला, लालची बनते हैं। चलिए जो भी हो, लेकिन कहा जाता है कि बहुत ही शॉर्ट टर्म के लिए इनको चुना जाता है। यदि बात करें यहाँ पर अधिवेशन की, तो अधिवेशन के रूप में ये भी बात आता है कि संविधान के अनुसार प्रतिनिधि सदन का वर्ष में एक अधिवेशन होना अनिवार्य है, जो कि प्रतिवर्ष तीन जनवरी का आरंभ होता है। यदि सदन की बैठक में सीनेट की सभापति और स्पीकर में जो अधिवेशन समाप्त तो करने का तिथि संबंधित कोई निर्णय न हो सके तो वर्णन संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रपति करता है। राष्ट्रपति को जो है सदन के विशेष जो है अधिवेशन बुलाने का भी अधिकार है और सदन के सदस्यों की बहु संख्या इसकी बैठक का कोरम्स माना जाता है। अगर हम करें बात अध्यक्ष की, स्पीकर की, तो ये बात साफ शब्दों में आ सकता है कि प्रतिनिधि सदन के सदस्य चुनाव के पश्चात अपने अध्यक्ष का चुनाव करते हैं। बहुमत दल का जो है सदस्य अध्यक्ष पद के लिए चुना जाता है और प्रतिनिधि सदन का जो स्पीकर बहुमत दल का सदस्य होने के कारण प्रतिनिधि सदन में अपने दल के नेता के रूप में काम भी करते हैं तथा अपने पद की शक्ति का प्रयोग अपने दल के कार्यक्रम की जो है उन्नति के लिए करते हैं। अमेरिकन स्पीकर के विपरीत जो है ब्रिटिश स्पीकर निष्पक्ष होकर कार्य करते हैं और दलीय राजनीतिक में संन्यास भी ले सकते हैं, जो कि बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है। अगर हम गणपूर्ति करें तो संविधान के अनुसार प्रतिनिधि सदन की कार्यवाही चलाने के लिए सदस्यों को स्पष्ट बहुमत की उपस्थिति अनिवार्य है। अंततः 425 में से कम से कम जो है 218 सदस्यों की उपस्थिति होना अनिवार्य माना जाता है।
यदि बात करें यहाँ पर प्रतिनिधि सदन की शक्तियों तथा कार्य की, तो ये बात तो साफ हो जाता है कि अमेरिकन जो है प्रतिनिधि सदन के सीनेट के मुकाबले में बहुत कम शक्तियाँ प्राप्त है। फिर भी इसकी इम्पोर्टेंट को जो है दूर नहीं किया जा सकता, क्योंकि ये दो साल के लिए बेसिकली चुने जाते हैं, लेकिन इनका भी बहुत महत्वपूर्ण अपना योगदान रहता है। कहते हैं विधानी शक्तियाँ इनको मिला हुआ है। प्रतिनिधि सदन के सीनेट के साथ मिलकर जो है संघीय सरकार के अधिकार क्षेत्र में दिए गए विषय पर कानून बनाता है और कानून बनाने की शक्ति दोनों सदनों की सामान्य है, अर्थात प्रतिनिधि सदन की स्वीकृति के बिना कानून नहीं बन सकता। धन बिल केवल प्रतिनिधि सदन में पेश हो सकता है। सीनेट धन बिल पर तभी विचार कर सकती है जब प्रतिनिधि सदन इसे पास करके उसको पास भेजे। यानी बहुत इंपॉर्टेंट बात है, कहते हैं अगर हम प्रतिनिधि सदन की बात करें तो इसको कम भी आंकना गलत होगा। अगर यदि बात करें युद्ध की घोषणा का अधिकार यानी power to the declare of war, तो सीनेट के साथ मिलकर ही जो है प्रतिनिधि सदन की युद्ध और शांति घोषणा का प्रस्ताव पास करते हैं, यानी दोनों मिलके ही जो है शक्ति के पास करते हैं, यानी शांति और युद्ध की जो है घोषणा का प्रस्ताव पास करते हैं। बात करें अगर हम यहाँ पर न्यायिक शक्तियों की, तो न्यायिक शक्तियों में ये साहब आता है जिसमें जुडिशल पावर के रूप में होता है। कहते सदनीय सदन जो है प्रतिनिधि सदन सीनेट के साथ मिलकर सर्वोच्च न्यायालय के अधीनस्थ न्यायालय की स्थापना करती है और अपने सदस्यों के चुनाव संबंधी झगड़े का निपटारन जो है सदन स्वयं ही करती है। यदि कोई व्यक्ति सदन का अपमान यानी कॉन्सेप्ट ऑफ द हाउस करता है तो उसे दंड भी दिया जा सकता है। प्रतिनिधि सदन जो है राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति तथा अन्य असैनिक अधिकारियों पर जो है महाभियोग की कार्रवाई आरंभ भी कर सकता है और उन पर दोष भी लगा सकता है। और दोष आरोपण का प्रस्ताव सीनेट के पास तब जाएगा जब प्रतिनिधि सदन उस प्रस्ताव को साधारण बहुमत से पास कर दे। तो ये सब जो है न्याय शक्तियों भी जो है प्रतिनिधि सदन को प्राप्त है। अगर बात करें यहाँ पर विशेष परिस्थितियों में राष्ट्रपति को को चुनना, तो इसमें भी इसका बहुत महत्वपूर्ण आ जाती है। To be a power to the elect to the president in special circumstances, यानी जब राष्ट्रपति के चुनाव में किसी भी उम्मीदवार को सब स्पष्ट बहुमत प्राप्त न हो तो प्रतिनिधि सदन सबसे अधिक मत प्राप्त करने वाले तीन उम्मीदवारों में से राष्ट्रपति का चुनाव स्वयं ही करता है। ऐसे अवसर पर प्रतिनिधि सदन के सदस्य व्यक्तिगत तौर पर मत न डालकर राज्य के आधार पर मत डालते हैं। प्रत्येक राज्य को एक एक वोट का अधिकार इसमें प्राप्त होता है, जो कि बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर बात आती है। यदि बात करें नियम बनाने का अधिकार, तो ये भी जो है कांग्रेस के निम्न सदन के पास होती है। ठीक है, इसमें जो है परिसदन अपनी कार्यवाही चलाने के नियम स्वयं ही बनाती है। वो अपने सदस्यों के निर्वाचन योग्यता आदि के संबंध में भी स्वयं नियम बनाती है और सदन के सदस्यों को चुनाव संबंधी झगड़े भी इसी द्वारा चुने जाते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पर। अगर जांच समितियों की बात करें तो कहते हैं यस जो है सदन जो है संघीय प्रशासन संबंधी कार्यों में जांच पड़ताल करने के लिए भी जांच समिति नियुक्ति कर सकता है। तो ये जो है प्रतिनिधि सदन निम्न का जो है बहुत इंपॉर्टेंट कार्य यहाँ पर आता है। यदि बात करें आगे तो इसमें तो बात आती है संविधान में संशोधन करने का अधिकार। कहते हैं प्रतिनिधि सदन सीनेट का साथ मिलकर जो है संविधान में संशोधन का प्रस्ताव भी प्रस्तुत करती है। बात करें स्पीकर का चुनाव का, election election of the speaker, प्रतिनिधि सदन के सदस्य सदन का जो है अध्यक्ष जिसे स्पीकर कहते हैं स्वयं चुने जाते हैं। स्पीकर सदन के बैठक की अध्यक्षता भी करता है। अगर बात करें यहाँ पर हम सदस्यों की निष्कर्षित करने का अधिकार, right to expel to the own member, तो इसमें प्रतिनिधि सदन के जो अपने सदस्यों के भ्रष्टाचार, देशद्रोह आदि अपराधों के लिए सदन से जो है निष्कासित भी कर सकता है। अक्टूबर 1980 में सदन में जो है डेमोक्रेट सदस्य को पचास हजार डॉलर रिश्वत लेने के कारण सदन से निष्कासित कर दिया गया था। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर आ जाती है। यदि बात करें हम प्रतिनिधि सदन एक कमज़ोर सदन के रूप में, देखिए तो कहते हैं प्रतिनिधि सदन एक कमज़ोर तो है क्योंकि इसको दो साल के लिए बनाई जाती है तो इसको बहुत ही कम शक्तियाँ होती है, लेकिन फिर भी इसका जो है आप अगर सीनेट के साथ देखें तो बहुत शक्तिशाली ये भी बन जाता है। अमेरिकी प्रतिनिधि सदन की जो शक्तियों की सीनेट की शक्तियों के से तथा अन्य देशों के सदस्यों की शक्तियों की तुलना में करें तो ये स्पष्ट हो जाता है कि यह सदन विश्व का सबसे कमज़ोर प्रथम सदन है। इसमें लश्की के अनुसार जो एक बात उन्होंने साफ शब्दों में कहा था कि प्रतिनिधि सदन उन कार्यों करने में जिनकी उसे आशा थी बुरी तरह असफल रही है। The house of the representative is short as gravely is fail to the fulfil the function of mind has been to expected to be perform. तो इस सदन को सीनेट के इच्छा के विरुद्ध न साधारण बिल पास करने का अधिकार है और न ही यह राष्ट्र के धन को अपने नियंत्रण में रख सकता है। तो इसमें बहुत तरह की शक्तियाँ जो है इसको निहित है, नहीं दिया गया है। कार्यपालिका पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। अन्य शक्ति भी यह सीनेट के साथ मिलकर ही प्रयोग कर सकता है। प्रतिनिधि सदन के पास ऐसा कोई अधिकार नहीं दिया गया है जिसका प्रयोग यह स्वतंत्र रूप से कर सकता है। यानी आप अगर देखें जर्नली सी बात तो प्रतिनिधि सदन का जो है कोई भी शक्ति नहीं मिला है जिससे वो स्वयं ही अपना शक्ति का प्रयोग कर सके, यानी ये किसी न किसी के अधीन बना दिया गया है। यही कारण है कि योग्य अनुभवी राजनीतिक इसके सदस्य नहीं बनना चाहते हैं। कोई भी इसका सदस्य बनने के लिए तैयार जल्दी नहीं होते हैं। कहते हैं प्रतिनिधि सदन तो सीनेट की सदस्यता प्राप्त करने के लिए एक जो है प्रशिक्षण केंद्र माना जाता है। जहाँ पर देखा जाए तो अगर देखा जाए तो प्रतिनिधि सदन को एक शिक्षक केंद्र से प्रशिक्षण केंद्र बना दिया गया है, जहाँ पर वहाँ पर लोग जो है जाके शिक्षा प्राप्त करते हैं राजनीति का। यहाँ से प्रत्येक राजनीतिक जल्दी से जल्दी जो है निकलने का प्रयत्न करते हैं, जिससे कि वो जो है अगले जो है सीनेट सदस्य के सदस्य बन सके।
यदि बात यहाँ पर करें प्रतिनिधि सदन के दुर्बलता के कारण, तो क्या कारण हो सकता है? तो सबसे पहली बात तो दुर्बलता में यही आती है कि कार्यपालिका की शक्ति का अभाव होना, यानी लैक ऑफ एग्जीक्यूटिव पावर। अमेरिका में अध्यक्षता शासन प्रणाली है जिसके कारण कार्यपालिका और विधानपालिका के वापस में घनिष्ठ संबंध नहीं है। यह अधिकार संविधान के निर्माताओं ने सीनेट को दिया है और इस बात से जो है प्रतिनिधि सदन की स्थिति को बड़ा ही कमज़ोर बना दिया है। बात करें सीनेट की सामान्य शक्तियों की, तो इसमें इंग्लैंड में जो है लॉर्ड सदन के कॉमन सदन के मुकाबले में और भारत में राज्यसभा और लोकसभा के मुकाबले में कम शक्तियां प्राप्त है, परंतु अमेरिका में सीनेट को प्रतिनिधि सदन के समान ही शक्तियां प्राप्त है। यहाँ तक कि प्रतिनिधि सदन सीनेट की इच्छा के विरुद्ध धन बिल भी पास नहीं कर सकता है। प्रतिनिधि सदन के पास कोई ऐसी शक्ति नहीं है जो सीनेट के पास न हो, सिवाय इसके कि धन बिल केवल प्रतिनिधि सदन में ही पेश हो सकता है। अगर अवधि टर्म की बात करें तो प्रतिनिधि सदन की जो अवधि बहुत छोटी होती है, जिस कारण इसकी स्थिति सीनेट से बहुत काफ़ी कमज़ोर होता है। इसके सदस्य दो वर्ष के लिए चुने जाते हैं और चुनाव के बाद वे सभी पूरी तरह से कुछ जो है सीख भी नहीं पाते हैं। उन्हें दोबारा चुनाव लड़ने का चिंता आ घेरती है। कोई भी योग्य व्यक्ति इतनी थोड़ी अवधि के लिए चुनाव लड़ना पसंद नहीं करता है। सीनेट के सदस्य जो है छः वर्ष के लिए चुने जाते हैं और इसमें योग्य व्यक्ति जो है उधर की ही खींचे चले जाते हैं। तो ये सारी बातें जो है यहाँ पर इम्पोर्टेंट आ जाती है। यदि बात यहाँ पर करें सदस्यों की संख्या की, तो कहते हैं प्रतिनिधि सदन एक विशाल सदन है, यानी है बहुत बड़ी सदन, ये काफ़ी विशाल है, जिसमें जो है तीन चार सौ पैंतीस सदस्य है। चार सौ पैंतीस सदस्य होना आम बात नहीं है। इतने में अधिक सदस्य वाले संख्या में अच्छी प्रकार से किसी विषय में विचार विमर्श भी नहीं हो सकता है। इसके मुकाबले में सीनेट में कुल जो है सौ सदस्य ही है और इनके सदस्य में परंपरा घनिष्ठता सब उत्पन्न होती है एवं प्रतिनिधि सदन किसी भी मामले पर अधिक गंभीरता से विचार नहीं कर सकते हैं। तो ये भी जरूरी बात यहाँ आती है। यदि बात करें यहाँ भाषण भाषण की स्वतंत्रता का अभाव, तो प्रतिनिधि सदन के सदस्यों के सदन में जो है भाषण देने की स्वतंत्रता सीमित है। प्रतिनिधि सदन में सदस्यों को बोलने पर कई पाबंदी है और सदस्य जब चाहे अपने विचार प्रकट नहीं कर सकते हैं। प्रतिनिधि सदन में अनेक नियम द्वारा चल रहे वाद विवाद को जो है सीमित और समाप्त किया जा सकता है। कई बार एक सदस्य किसी विषय पर अपनी बात पूरी नहीं भी कर पाते हैं। इसके मुकाबले में सीनेट के सदस्यों को बोलने के अधिकार पर कोई प्रतिबंध नहीं लगाया गया है। अगर बात करें राष्ट्रीय प्रतिनिधित्व का अभाव, तो इसमें यही बात आता है कि प्रतिनिधित्व सदन के सदस्य राष्ट्र के प्रतिनिधि नहीं समझे जाते हैं, बल्कि उन्हें केवल उसी क्षेत्र के प्रतिनिधि के रूप में देखा जाता है जिस चुनाव क्षेत्र से वे चुने गए हों।
उनके मुकाबले में सीनेट के समस्त राष्ट्र के प्रतिनिधित्व के रूप में देखा जाता है और प्रतिनिधि सदन के जो है सदस्यों का दृष्टिकोण बहुत ही संकुचित होती है और वे उसी क्षेत्र में चुने भी गए होते हैं। इस बात से जो है प्रतिनिधि सदन के महत्व को काफ़ी चोट पहुंचती है। बात करें निश्चित नेता का अभाव, तो इस विषय में भी बहुत इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर आती है कि अमेरिकन प्रतिनिधि सदन में उस प्रकार का कोई नेता नहीं है जैसे कि जो है ब्रिटिश कॉमन सदन में है। कॉमन सदन में राष्ट्र प्रधानमंत्री को बहुमत दल का नेता होने के कारण समस्त सदन का नेता माना जाता है और अधिकतर सुझाव एवं समस्याओं के समाधान उसी की ओर से आते हैं। परंतु प्रतिनिधि सदन में ऐसा कोई नेता नहीं है और इसी कारण सदन कोई भी जो है काम एक होकर नहीं कर सकता है, जो कि बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ आती है। यदि बात यहाँ पर करें दलीय एकता का अभाव, तो कहते हैं कि यहाँ पर अमेरिकन प्रतिनिधि सदन में कोई संगठित जो है सरकारी दल है और ना ही कोई संगठित विरोधी दल है। राजनीतिक दलीय एकता को न होने के कारण भी प्रतिनिधि सदन दृढ़तापूर्वक कोई काम नहीं कर सकता है। दूसरी बात अगर देखा सीनेट का प्रत्यक्ष चुनाव, तो आरंभ में जो है सीनेटरों का चुनाव रा, राज्य के विधायक किया करते हैं, जबकि प्रतिनिधि सदन के सदस्यों का चुनाव प्रत्यक्ष तौर पर नागरिक द्वारा होती है। परंतु अब जो है प्रतिनिधि सदन का तरह ही सीनेटरों का चुनाव भी प्रत्यक्ष तौर से होता है। प्रत्यक्ष चुनाव के कारण सीनेटरों की गरिमा में चार चांद लग चुकी है। अगर हम इन सब बातों के निष्कर्ष पे आते हैं और कंक्लूजन बात निकालते हैं तो कह सकते हो कि प्रतिनिधि सदन सीनेट के मुकाबले में बहुत कमज़ोर सदन है और इसलिए अमेरिका के लोग जो है सीनेट का सदस्य बनना पसंद नहीं करते हैं, ना कि प्रतिनिधि सदन का है। अमेरिका के विपरीत जो है इंग्लैंड में लोग कॉमन सदन का सदस्य बनना चाहते हैं, न कि लॉर्ड सदन का। अगर बात करें डी क्लो डी टाइक्लोवियल्स का, तो इसका कहना था कि अमेरिकी प्रतिनिधि सदन में प्रवेश करते ही इस सभा की हीनता का पता लग जाता है। इसमें एक भी जो है प्रसिद्ध व्यक्ति दिखाई नहीं देता है और इसके सभी सदस्य साधारण व्यक्ति होते हैं और इसके कुछ ही फासलों पर सीनेट द्वार है, जिसमें अमेरिका के बड़े-बड़े प्रसिद्ध व्यक्ति दिखाई देते हैं। शायद ही वहाँ कोई ऐसा व्यक्ति हो जिनमें प्रसिद्धि कार्य न किया हो। सीनेट में प्रत्येक वकील, विख्यात प्राप्त सेनापति, बुद्धिमान न्यायाधीश और विख्यात राजनीतिज्ञ होते हैं, जिनके भाषण समस्त यूरोप सब जो है संसदीय भाषण में अपना स्थान रखते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ आ जाती है। यदि बात करें यहाँ पर प्रतिनिधि सदन के स्पीकर की शक्तियों की, तो power of the speaker of house of representative, तो ये भी जानना आपके लिए ज़रूरी है कि प्रतिनिधि सदन के स्पीकर की शक्तियाँ क्या होती है, क्योंकि आपने देखा है कि प्रतिनिधि सदन के के सदस्यों की जो है पावर बहुत ही कम होती है, लेकिन स्पीकर में क्या खासियत होती है। बात करें अमेरिका के प्रतिनिधि सदन के अध्यक्ष के स्पीकर कहा जाता है, यानी अमेरिका के जो प्रतिनिधि सदन के अध्यक्ष को ही स्पीकर बनाया जाता है। अमेरिका में प्रतिनिधि सदन के अध्यक्ष का पद एक अत्यंत महत्वपूर्ण पद है। इसे महत्व की दृष्टि से राष्ट्रपति के बारे बाद दूसरे दर्जे पर माना जाता है, यानी इसको दूसरे दर्जा जो है राष्ट्रपति के बाद माना जाता है, या उपराष्ट्रपति के बाद प्रतिनिधि सदन के स्पीकर को राष्ट्रपति के पद का अधिकारी भी माना गया है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। स्पीकर का चुनाव, कहते हैं स्पीकर का चुनाव प्रतिनिधि सदन के सदस्यों द्वारा अपने में से किया जाता है। चुनाव की पद्धति के संबंध में संविधान में केवल इतना ही लिखा गया है कि प्रतिनिधि सदन स्पीकर तथा अन्य पदाधिकारी का चयन करेगा। The house of representative shall be choose to the speaker and other officer. संवैधानिक व्यवस्था को देखते हुए यह संभव है कि प्रतिनिधि सदन किसी ऐसे व्यक्ति को भी स्पीकर चुन ले जो सदन का सदस्य न हो, परंतु अभी तक ऐसा हुआ नहीं है। प्रतिनिधि सदन सदस्यों में से ही किसी एक को स्पीकर चुन लिया जाता है। चुनाव राजनीतिक दलों के आधार पर होते हैं। बहुमत दल का जो है उम्मीदवार सदस्य, सदस्य इस पद के लिए चुना जाता है, परंतु विरोधी दल अपना जो है उम्मीदवार खड़ा करता है। स्पीकर के चुनाव के लिए काफ़ी संघर्ष होता है और अंत में बहुत दल जो है वहाँ पर बहु-, बहुमत दल को जो है उम्मीदवार ही विजय होती है। इसी कारण मुनेरो ने कहा था कि बहुमत दल की बैठक सदन और जो है चयन करती है और सदन केवल उसकी पुष्टि करता है। परंतु इंग्लैंड में स्पीकर का चुनाव प्रायः सर्वसम्मति के आधार पर होती है और बहुमत, बहुमत दल का नेता विरोधी दल के नेता के सलाह से स्पीकर का नाम प्रस्तावित करते हैं और बिना उसे किसी विरोध के चुन लिया जाता है। इंग्लैंड में स्पीकर के संबंध में यह प्रथा भी स्थापित हो चुकी है कि जो व्यक्ति एक बार स्पीकर चुना जाता है उसे बार-बार स्पीकर चुना जाता है, चाहे नए सदन में पहले दल के बहुमत प्राप्त न भी रहे। अमेरिका के प्रतिनिधि सदन के स्पीकर संबंधी ऐसी कोई परंपरा स्थापित नहीं हुई है। चुनाव में जिस दल को सदस्य में बहुमत प्राप्त होता है वह दल अपना स्पीकर स्वयं ही चुनता है। कहते हैं उन्नीस सौ चौरासी के चुनाव के बाद डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार थॉमस नील को पांचवी बार स्पीकर चुना गया। यानी डेमोक्रेटिक पार्टी के जो है उम्मीदवार थॉमस नील्स को जो है पांचवी बार स्पीकर के रूप में चुना गया और थॉमस को जो है 247 मत मिले, यानी दो सौ सैंतालीस मत मिले, जबकि रिपब्लिकन पार्टी के जो उम्मीदवार रॉबर्ट च मिचल को जो है एक सौ तिहत्तर मत मिले। कहते हैं जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे में, यानी नाइनटीन नाइन्टी सेवन में रिपब्लिकन पार्टी के उम्मीदवार न्यू ग्रिगर्स जो पुण्य प्रतिनिधि चुनाव के सदस्य चुने गए थे। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है। अगर बात यहाँ पर हम करें कि वेतन तथा भत्ते की, तो अमेरिकी स्पीकर के जो है, अमेरिकन स्पीकर जो है नियमानुसार वेतन एवं भत्ते दिए जाते हैं और इसके अतिरिक्त उसे कई अन्य प्रकार की सुविधाएं भी प्रदान किया जाता है।
तो यहाँ पर आ जाता है स्पीकर के कार्य तथा अधिकार। तो यहाँ पर संविधान में जो है स्पीकर के कार्य और अधिकार का वर्णन नहीं किया गया है। आरंभ में स्पीकर की शक्तियाँ बहुत कम होती थी। उस समय के नियमों तथा रिवाजों के अनुसार वह सदन का एक सभापति होता था जिसका कार्य सदन की प्रधानता करना था, किसी बिल पर वोट डालना, सदन में शांति बनाए रखना आदि थे। परंतु कुछ समय बीतने के पश्चात स्पीकर धीरे धीरे सभापति से बदल कर प्रतिनिधि सदन का जो है निरंकुश शासक बन गया। स्पीकर के जो है शक्तिशाली होने के तीन महत्वपूर्ण कारण थे। पहला तो यह कि प्रतिनिधि सदन की सदस्यता बढ़ गई। दूसरी का कल्याणकारी राज्य बनाने के कारण सदन द्वारा जो है किए जाने वाले संवैधानिक कार्य में वृद्धि हुई। और तीसरी सबसे महत्वपूर्ण कारण यह था कि संयुक्त राज्य में जो है शक्तियों के पृथक्करण के सिद्धांतों के कारण इंग्लैंड की तरह प्रतिनिधि सदन का नेतृत्व करने वाला कोई नहीं था। राष्ट्रपति तथा मंत्रियों के जो है अनुपस्थिति में स्पीकर से प्रतिनिधि सदन का नेतृत्व शुरू कर दिया गया। स्पीकर बहुमत दल का होता है, इसलिए इससे सदन की बागडोर संभाल ली। और स्पीकर जो है संबंधी यह क्रांति अठारह सौ ग्यारह ईस्वी में हेनरी काले के समय में आरंभ हुई। यह वृद्धि जो है वृद्धि रीड के समय और अधिक हुई, जिसकी उसकी शक्तियों के कारण जो है जार भी कहा जाने लगा। उस समय स्पीकर सारी कमेटी का गठन भी करता था और नियमों को संबंधी कमेटी का स्वयं ही सभापति होता था। कहते हैं जैसे कि कैमंस जो कि 1902 ईस्वी से 1910 तक जो स्पीकर के पद पर रहा और इतनी शक्तिशाली अध्यक्षता की, उसके संबंध में ब्रैगन ने लिखा है कि जो स्पीकर कर ले, यानी जो स्पीकर स्वीकार कर ले, ठीक है, ये स्पीकर स्वीकार कर ले वो स्वीकृति कर लिया जाता था, और जो अस्वीकार कर दे वो वो बहुत ही सम्मान से कमेटी में दबाव दिया जाता था। यानी साफ शब्दों में इसको देखा जाए तो यही बात है, what the speaker left through went through that we voted to decline of merit of the community. यानी जो स्पीकर स्वीकार कर ले वह स्वीकृति कर लिया जाता है, और वो जो स्पीकर अस्वीकार कर दे वो बहुत ही सम्मान से कमेटी में दबा दिया जाता है। तो ये क्लियरिटी के साथ आपको समझ में आ गया होगा। अब कहते हैं इस प्रकार 1910 में स्पीकर सदन के द्वारा किए गए प्रत्येक कार्य पर मृत्यु तथा जीवन का अधिकार था। इसमें जो है आग तथा रे ने साफ शब्दों में कहा है कि हेनरी काले श्री कैनन के कार्यकाल में एक आम सभापति पर निरंकुश शासक बन गया, जिसके पास सदन के द्वारा किए गए सारे कार्य पर जीवन तथा मृत्यु का अधिकार था। स्पीकर की इस निरंकुशता के विरुद्ध 1910-11 में क्रांति हुई, जिसमें स्पीकर की निरंकुश शक्तियों की समाप्ति कर दी गई। इस वर्ष जो है स्पीकर को नियम वाली कमेटी को हटा दिया गया और इसके पश्चात इसे भिन्न कमेटियों में सदस्यों और सभापतियों को नामांकित करने का अधिकार से भी वंचित कर दिया गया। ये सारी शक्तियाँ सदन के स्वयं ले ली, वे परिवर्तन लोकतांत्रिक परंपरा के अनुकूल थे। स्पीकर भी शक्तियों पर बहुत बड़ी चोट थी, परंतु अब भी प्रतिनिधि सदन में उसे महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है। उसे सदन का जो है पुराना नियंत्रण तो प्राप्त नहीं है, परंतु अपनी बुद्धिमत्ता से सदन को अगावनी दे सकता और इस समय स्पीकर के निम्नलिखित अधिकार प्राप्त है। तो देखिए कौन कौन से अधिकार प्राप्त है। पहली शक्ति तो यही आती है कि सदन का सभापतित्व में आता है। तो कहते हैं स्पीकर सदन के प्रधानता करता है और यदि उसे किसी कार्यवश बाहर जाना पड़े तो वो सदन के किसी सदस्य के सभापति का कार्य सौंप सकता है। दूसरी बात आती है सदन में जो है अनुशासन। कहते हैं स्पीकर का सदन में शांति की व्यवस्था बनाए रखने का अधिकार है। यह किसी भी सदस्य को चुप करने या ठीक व्यवहार करने के लिए कह सकता है, परंतु इस पक्ष में उसे कॉमन सदस्य के स्पीकर से बहुत कम शक्तियाँ प्राप्त हैं। वह ब्रिटिश स्पीकर की तरह किसी सदस्य को दंड नहीं दे सकता है। ये बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कहते हैं अगर ये बात बहुत इंपॉर्टेंट आता है कि किसी को मृत्युदंड नहीं दे सकता है, फिर भी कहते हैं यह केवल जो है सदन स्वयं ही कर सकता है। यदि स्पीकर की आज्ञा सदन में मानी जा रही है तो वह कुछ समय के लिए सदन के कार्यवाही रोक भी सकता है। गड़बड़ी होने के समय पर वो सभा के रैलियों तथा लाभियों को खाली करने का आदेश भी दे सकता है। तो ये सारी चीज़ें जो है इनको प्राप्त है। अगर बात करें सदस्यों के बोलने की अनुमति देना, तो कहते हैं स्पीकर को सदन के कार्यवाही पर पहच-, पहचानने की शक्तियों के द्वारा प्रभाव डालने पर बहुत अवसर मिलता है। इस शक्ति के द्वारा वह किसी भी सदस्य को बोलने का आज्ञा दे सकता है। जब एक से अधिक सदस्य बोलने की आज्ञा मांग रहे हों तो कोई भी व्यक्ति स्पीकर की आज्ञा के बिना सदन में नहीं बोल सकता। सदन के बनाए हुए नियमों से पहचानने की शक्ति पर कई जो है बंधन लगाए गए हैं, परंतु अब भी स्पीकर इस शक्ति का सदन में विचार किए जा रहे बिल के पक्ष में या विरुद्ध वातावरण बनाने के लिए प्रयोग कर सकता है, जो कि बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ आती है। यदि बात करें अगली पॉइंट की, तो यही बात यहाँ पर बताया गया है कि सदन के नियमों की व्याख्या और उनके प्रयोग। देखिए, सदन के स्पीकर को सदन की कार्यवाही चलाने से संबंधित नियमों की व्याख्या करने का अधिकार है। जहां नियम स्पष्ट हो वहां तो स्पीकर को उनके अनुसार ही कार्य करना पड़ता है, परंतु जब कोई नियम अस्पष्ट हो तो उसके संबंध में स्पीकर व्याख्या दे सकता है। उदाहरण के लिए थॉमस रीड्स ने एक बार निर्णय दिया कि सदन का जो है कोरम्स इस बात पर निर्भर करता है कि सदन में कितने सदस्य उपस्थित हैं, इस बात पर नहीं कि मतदाता मतदान में कितने लोग हिस्सा लेते हैं। इस अधिकार के संबंध में यह बात देना आवश्यक है कि इंग्लैंड के स्पीकर की तरह इसकी दी हुई व्याख्या अंतिम नहीं होती है और इसके निर्णय के विरुद्ध सदन सदन में जो है प्रार्थना भी कर सकता है। स्पीकर सदन द्वारा पास विधेयकों तथा प्रस्तावों पर हस्ताक्षर करने का अधिकार भी प्राप्त है। तो ये बात बहुत इंपॉर्टेंट आती है कि स्पीकर सदन के समक्ष आए बिलों पर बहस को चलाता है और उसके अंत में वोट भी लेता है।
गिनती करने के पश्चात परिणाम की घोषणा भी करता है और बिल पास होने पर स्पीकर के हस्ताक्षर होते हैं, बिल दूसरे सदन को भेजा जाता है। वो सदन के निर्णय के उचित अधिकारी तक पहुँचता है ताकि अधिकारी ने उन्हें लागू कर सके। तो ये सारी शक्तियाँ जो है स्पीकर को प्राप्त है, जो कि बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट रखता है। बात करें यहाँ पर हम समितियों के संबंधित शक्तियाँ का, तो कहते हैं 1910 ईस्वी के पश्चात कमेटियों से संबंध स्पीकर के सारे अधिकार छीन लिए गए। अब भी कोई बिल जो है विषय अनुकूल कमेटी को भेजा जाता है तो साधारणतः यह कार्य सदन का क्लर्क ही करता है। जब बिल के विषय में संबंध में यह जो है विवाद उत्पन्न हो जाए कि कोई बिल किसी कमेटी को भेजना, भेजा जाना है तो इसका निर्णय स्पीकर स्वयं ही करता है। सदन की विशेष समितियाँ के गठन में आज भी वह महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। यदि यह जो है विवाद उत्पन्न हो जाए कि अमुक जो है विधायक कौन सी स्थायी समिति के पास जाएगा तो इसका निर्णय भी स्पीकर ही करता है, तो जो कि कभी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर आती है। यदि बात करें यहाँ पर वाद विवाद में भाग लेना, तो स्पीकर सदन में निष्पक्ष नहीं होता है, इसलिए वह एक साधारण सदस्य की तरह सदन में ही रही बहस में भाग लेता है। वह अपने दल के द्वारा पेश किए गए प्रस्तावों को पक्ष में बोलता है और प्राय बोलने वा, जो है बोलने वाले में सूची में वह अपना नाम सबसे पहले रखता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर निर्णायक मत की बात करें तो स्पीकर आम सदस्यों की तरह मतदान मतदान में हिस्सा लेता है। यदि किसी प्रस्ताव अथवा बिल पर दोनों पक्षों में मत बराबर हो तो स्पीकर जो है निर्णायक मत डालने का अधिकार भी प्राप्त हो जाता है। ऐसे अवसर पर स्पीकर को इस तरह दो मत प्राप्त हो जाते हैं, एक साधारण मत और एक निर्णायक मत। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पर। यदि बात करें प्रतिनिधित्व सदन की जो है प्रतिनिधित्व का, तो कहते हैं स्पीकर समस्त सदन का जो है प्रतिनिधित्व करता है। सदन की जो है मार्गदर्शता और मर्यादा सम्मान की रक्षा भी स्पीकर के कार्य करता है। सदन के सदस्यों के विशेष अधिकार की रक्षा करना स्पीकर का कर्तव्य ही माना जाता है। अगर बात करें अमेरिका के स्पीकर एक जो है पार्टी नेता भी होता है तो ये कोई भी गलत बात नहीं होगा। ब्रिटिश स्पीकर एक निष्पक्ष व्यक्ति होता है, जबकि अमेरिका के प्रतिनिधित्व सदन का स्पीकर एक पार्टी नेता भी होता है, जो अपने चुनाव के पश्चात भी अपने राजनीतिक दल का व्यवहारिक सदस्य रहता है। वह ब्रिटिश स्पीकर की तरह पद संभालने पर जो है राजनीतिक छोड़ नहीं देता। वह अपने दल के बैठक में भाग भी लेता है और राजनीतिक भाषण भी देता है। सदन में हो रही बहस को अपने दल के पक्ष में लाने का प्रयत्न भी करता है। कहते हैं ब्रिटिश स्पीकर के राजनीतिक निष्पक्षता रखने के कारण लगातार स्पीकर चुना जाता है। चाहे सदन में किसी भी राजनीतिक दल को बहुमत प्राप्त हो, परंतु अमेरिका के स्पीकर को कोई ऐसा अधिकार प्राप्त नहीं है, क्योंकि यह सदन का प्रतिनिधित्व नहीं होता है, अतुल अपने दल का प्रतिनिधित्व होते हैं। यह ठीक है कि उसे सदन की कार्यवाही चलाते समय कुछ न कुछ निष्पक्षता को काम लेना ही पड़ता है। विरोधी दल के उचित समय देना पड़ता है, परंतु अमेरिकन स्पीकर हर समय अपनी पार्टी का ही अभिलाषी होती है।
और इसलिए ऐसे स्पीकर को यह आशा रखना कि वह तब भी पद पर चुना जाए जबकि पार्टी को बहुमत प्राप्त हो जाए, असंभव है। परिणाम के तौर पर हम ये कह सकते हैं कि ब्रिटिश तथा अमेरिका के स्पीकर में एक बड़ा ही अंतर है, क्योंकि अमेरिका का स्पीकर जो है पार्टी का प्रतिनिधित्व होता है, वहाँ जो है ब्रिटिश स्पीकर सारे सदन के प्रतिनिधित्व होते हैं और निरपेक्षता उसकी बड़ी विशेषता होती है। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा टॉपिक खत्म हो जाता है। प्रतिनिधि सदन के जो है निचले सदन के विषय में हमने बहुत चर्चा किया और जाना। अगला जो है सीनेट, जो कि ऊपरी सदन होती है, उसके विषय में हमारा अगला टॉपिक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए रहेगा, तो आप देखना मत भूलना सीनेट की जो है क्या सदस्यता है, क्या शक्ति है और क्या वो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा। तो अगला वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। लेकिन आपको पता ही है कि Tripan study centre का सिर्फ एक ही अभिलाषा है कि ये वीडियो जो है हर एक बच्चे तक पहुंचे और वो बच्चे जो हैं इसका सही सही ज्ञान का जो है उपयोग कर सके और अपने एग्जाम में अच्छे से अच्छे प्रदर्शन कर सके। ठीक है, इसके लिए उन बच्चे तक इस वीडियो को पहुंचाना भी ज़रूरी है, लेकिन ये संभव नहीं हो सकता क्योंकि मैं कितना कर सकता हूँ, जितना होता है मैं आपके लिए करने की कोशिश करता हूँ, लेकिन आपका भी फ़र्ज़ बनता है कि ये दूसरे बच्चे तक पहुँचना कैसे पहुँचा पहुँचाए। इसका विषय आपके लिए छोड़ता हूँ मैं कि जैसे हो इस वीडियो को जो है उन बच्चे तक भी पहुँचाना है जिनको इस वीडियो की ज़रूरत है। ठीक है, अगर आप ऐसा कार्य करते हो, अगर ऐसा मुझे लगता है कि आपने ऐसा किया है, तो हो सकता है कि आपके लिए और विषय का या आप जो ऑन डिमांड कहोगे उस पे जो है विषय पे बनाया जाएगा। तो ये आपके लिए सोने पे सुहागा के समान रहेगा, क्योंकि इस पे आपकी मर्जी चलेगी। लेकिन ये तब होगा जब आप Tripan study centre को आगे बढ़ाने के लिए अपना जो है महत्वपूर्ण जो है योगदान दोगे। और योगदान देने के लिए कोई लंबा चौड़ा प्रोसेसिंग नहीं करना है दोस्तों, सिर्फ इतना करना है कि जो है लिंक को यूट्यूब से जो है कॉपी करना है और व्हाट्सएप स्टेटस पे लगा देना है।